Hello guys, welcome back to my channel. So guys, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। सो, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा क्रिसमस का makeup look. सो गाइस, आज क्रिसमस है, सो मेरी तरफ से सबको MERRY CHRISTMAS. I hope कि आप इंजॉय कर रहे होंगे एंड अपना जो फेस्टिवल है वो अच्छे से मना रहे होंगे। सो गाइस, ये जो makeup look है काफ़ी ईजी है, सिंपल है, आप इसे ईजिली क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले मैं मेकअप अप्लाई करने से पहले अपने फेस को हाइड्रेट करूंगी। सो हाइड्रेशन के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ गुड वाइब्स का लिली शीट मास्क और ये काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेटिंग है और इसमें बहुत सारा सीरम है जो आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बना देगा। सो, मैं इसे अपने फेस पर अप्लाई कर लूँगी, then remove कर लूँगी एंड then मैं अपने फेस को पैट ड्राई कर लूँगी। सो इससे जो मेरी स्किन है काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाएगी, काफ़ी हाइड्रेटिंग हो जाएगी, हाइड्रेटिंग हो जाएगी। एंड then मैं अपने फेस पर मॉइस्चराइज़र अप्लाई करूँगी। सो मॉइस्चराइज़र के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ लैक्मे पीच मिल्क का अल्ट्रा लाइट जेल, क्योंकि ये लाइट जेल मैंने इसलिए अप्लाई किया है क्योंकि ऑलरेडी मेरी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी थी, हाइड्रेट हो चुकी थी एंड काफ़ी सॉफ्ट स्मूथ हो चुकी थी। सो then मैंने ये प्राइमर अप्लाई करूँगी। सो प्राइमर के लिए मैं ले रही हूँ कलर बार का परफेक्ट मैच प्राइमर। और गाइस, ये जो प्राइमर है सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है, सो अच्छे से मेरे पोर्स को मिनिमाइज़ कर देगा। एंड मैं इसे अपने फेस पर अप्लाई करती हूँ तो मेरा जो मेकअप है काफ़ी देर तक स्टे करता है, लॉन्ग लास्टिंग रहता है। सो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है ये एंड आपको भी पता है ये मेरा मोस्ट फेवरेट प्राइमर है। Then मैं अपने फेस पर फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। सो फाउंडेशन के लिए मैं ले रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का foundation, photo focus foundation in this shade nude ivory, और ये फेस स्किन टोन के हिसाब से काफ़ी अच्छी शेड है। सो अगर आपकी फेस स्किन टोन है आप इसे ज़रूर ले सकते हैं। सो इस ये जो फाउंडेशन है एप्लीकेटर के साथ आता है, सो अप्लाई करने में भी काफ़ी ईजी है और इसका जो कवरेज है वो मीडियम, मीडियम कवरेज है। सो मैं ये नहीं कहूँगी कि इसका जो कवरेज है वो हाई कवरेज फाउंडेशन है, बट ये नॉर्मल टू मीडियम कवरेज का है। सो गाइड, ये, अ, जो फाउंडेशन है काफ़ी अच्छा वर्क करता है, इजी ब्लेंड हो जाता है, काफ़ी अच्छे से जो हमारी अनइवन स्किन है उसको इवन कर देता है। सो then मैं अपने फेस पर कंसीलिंग करूँगी। सो कंसीलर के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एन वाई बी का कंसीलर, और ये जो कंसीलर है गाइज इसकी शेड है white and milk chocolate पेटिजल वन। सो मैं इसे अपनी वहाँ हाईलाइटिंग पॉइंट्स पर अप्लाई कर लूँगी, जिससे जो मेरे पॉइंट्स हैं वो हाईलाइट हो जाएंगे। सो मैं इसे अपनी आइज़ पर, under eyes, nose, chin, chin, cheek and मैं इसे वहाँ पर भी अप्लाई करूँगी जहाँ पर मेरे पिंपल स्पॉट, डार्क स्पॉट है। सो इससे जो मेरे पिंपल स्पॉट, डार्क स्पॉट है अच्छे से हाइड हो जाएंगे और जो मेरे डार्क डार्क सर्कल्स वगैरह हैं वो भी अच्छे से हाइड हो जाएंगे। सो गाइज, मैं इसे सेम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। एंड ये काफ़ी अच्छा कवरेज देता है, काफ़ी ईजी है अप्लाई करने में। एप्लीकेटर काफ़ी सॉफ्ट है, स्मूथ है। सो अप्लाई करते हैं ना जब इसे आप, तो ये काफ़ी सॉफ्ट रहता है, स्मूथ रहता है एंड काफ़ी अच्छा है। एंड सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है। सो गाइज़ आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। एंड देन मैं अपने फाउंडेशन एंड कंसीलर को सेट करने के लिए ले रही हूँ ये मेबलिन का सुपर फ्रेश कॉम्पैक्ट पाउडर और इस इन द शेड मार्बल, और ये काफ़ी अच्छी शेड है गाइज। सो इससे जो मेरा फाउंडेशन एंड कंसीलर वो अच्छे से सेट हो जाएगा। सो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा वर्क करता है। एंड then मैं अपने आइज़ पर आई शेडो अप्लाई करूँगी। सो आई मेकअप स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले मैं आई शेडो पैलेट ले रही हूँ वेट एंड वाइट की आई शेडो पैलेट एंड इसमें से मैं ये reddish and pinkish shade apply करूँगी अपनी क्रीज पर। सो गाइज़ ये मेरा ट्रांजेक्शन कलर होगा एंड मैं इसे ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। सो गाइज़ इसके जो कलर है काफ़ी पिगमेंटेड हैं, काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ हैं, ईजी अप्लाई हो जाते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसे हल्का सा अप्लाई किया था बट इसका जो कलर है वो काफ़ी अच्छे से आ रहा है एंड आप देख सकते हैं। देन मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई भी हार्श लाइन जो ना रहे और अच्छे से ब्लेंड हो जाए। देन मैं अपनी eye shadow second eye shadow palette ले रही हूँ। So second eye shadow palette मैंने स्विस ब्यूटी की ली है और इसमें सारी की सारी जो शेड है वो शिमरी शेड है। सो मैंने इसमें से एक ग्रीन शिमरी शेड पिक की है एंड इसे मैं फिंगर की हेल्प से अपनी आईज़ की लिड पर अप्लाई करूँगी। देन मैं एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई भी हार्श लाइन जो है वो ना दिखे और मेरा जो आई मेकअप लुक है वो परफेक्ट दिखे। देन मैं आईज़ लाइनर के लिए ले रही हूँ एन वाई बे का ग्रीन आई लाइनर और ये लिक्विड आई लाइनर है गाइस, काफ़ी अच्छा है। इसका वोंट आप देखेंगे काफ़ी इजी है, काफ़ी कंफर्टेबल है। अगर आप इससे विंग आई लाइनर ड्रॉ करते हैं तो काफ़ी ईजिली से ड्रॉ हो जाता है। देन मैं काजल के लिए अप्लाई करूँगी यहाँ पर कलर बार का आई लाइनर और ये पेंसिल आई लाइनर है guys in the shade dark green. So मैं इसे अपनी लोअर लैश के पास अच्छे से स्मज करते हुए अप्लाई कर लूँगी। एंड आप देख सकते हैं मैंने एक स्मज ब्रश ली है, उससे मैं अच्छे से इसे स्मज कर लूँगी। देन मैं वेगा के कलर से अपनी आई लैश है उनको अच्छे से कर्ल कर लूँगी। देन मैं यहाँ पर मस्कारा ले ली हूँ। मस्कारा के लिए मैंने यहाँ लिया है लैक्मे का आइकॉनिक मस्कारा एंड आप देख सकते हैं इसका जो वोंट है काफ़ी कर्ल है। सो इससे जो मेरी आईलैश है अच्छे से कर्ल हो जाएंगी। सो गाइज़ ये जो मस्कारा है वाटर प्रूफ नहीं है बट ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है, अच्छे से लेंथ देता है, वॉल्यूम देता है लैश को। सो काफ़ी अच्छा है ये। एंड अगर आप को जो वाटर प्रूफ मस्कारा है वो पसंद नहीं है तो आप ये लैक्मे का आइकॉनिक मस्कारा अप्लाई कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। देन मैं अपनी आईब्रो को फिल करने के लिए ले रही हूँ एन वाई बे का आईब्रो पेंसिल एंड इसे मैं अपनी आईब्रो को सेट कर लूँगी।
देन मैं अपने फेस पर ब्रोंजिंग करूँगी। सो ब्रोंज़र के लिए मैं ले रही हूँ शुगर का स्मज मी नॉट ब्रोंज़र, और इसकी जो शेड है वो टैप इट ऊपर है। सो मैं इसे अपनी नोज़ पर, चिन पर एंड जो लाइन पर अप्लाई कर लूँगी। सो इससे जो मेरे फेस है वो काफ़ी शार्प लगेगा, काफ़ी अच्छा लगेगा। देन मैं अपने फेस पर ब्लशर अप्लाई करूँगी। सो ब्लशर के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ मेबलिन फिट मी का blusher in the shade pink 25। So ये काफ़ी अच्छी शेड है, काफ़ी नेचुरल फिनिश आता है इससे। देन मैं हाइलाइटर के लिए यहाँ कोई भी मेबलिन का या वेट एंड वाइल्ड का कोई हाइलाइटर अप्लाई नहीं करूँगी। यहाँ पर मैं एक आई शेडो पैलेट लूँगी, पैलेट नहीं आई शेडो लूँगी। सो ये एसेंस की ड्यू आई शेडो है, थ्री डी आई शेडो। इसमें से मैं ये शिमरी सिल्वर शेड पिक करूँगी एंड देन मैं इससे हाईलाइटिंग करूँगी। सो इससे मैं नोज़ पर, चिक बोन पर एंड अपर लिप्स पर, चिन पर, फोरहेड पर अप्लाई करूँगी। इससे जो मेरे हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं वो अच्छे से हाईलाइट हो जाएंगे। देन मैं अपने लिप्स पर लिपस्टिक अप्लाई करूँगी। सो लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पर लिया है शुगर के smudge me not mini liquid lipstick in the shade teak मस्टिक्यू। एंड देन मैं अपने फेस को, मेकअप को सेट करने के लिए ले रही हूँ लोरियल की सेटिंग स्प्रे। सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल फिनिश लुक, आप देख सकते हैं। सो गाइज़ आई होप कि आपको ये मेकअप लुक काफ़ी ज़्यादा पसंद आए एंड काफ़ी आप इंजॉय कर रहे हो इस वीडियो को। So guys thank you, bye bye.